Hey guys, welcome back to my channel delicious sizzling. आज मैं आपके साथ biryani gravy की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। यानी आप इस biryani gravy को एक बार बनाकर, बना के 7 डेज़ तक रेफ्रिजरेटर में रख के स्टोर कर सकते हैं, ताकि आपको जब भी biryani खाने का मन किया तो आप इस gravy लेके इंस्टेंट से biryani बना सकते हैं। इस टेस्टी इजी biryani gravy बनाते कैसे मैं आपको रेसिपी स्टेप बाय स्टेप बताऊंगी। ना ही आप इसमें सिर्फ चावल बल्कि आप इसमें रोटी के साथ भी खा सकते हैं। काफ़ी टेस्टी होती है एंड इजी भी है इसको बनाना। इसे परफेक्टली बनाते कैसे मैं आपको रेसिपी स्टेप बाय स्टेप बताऊंगी। I hope मेरी आज की रेसिपी आप सभी को पसंद आएगी। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, सब्सक्राइब करना और शेयर करना ना भूलिए। I hope मेरी आज की रेसिपी सभी को यूज़फुल होगी। तो चलिए रेसिपी बनाना शुरू कर लेते हैं। इंस्टेंट biryani बनाने के लिए सबसे पहले हमें चिकन चाहिए। यहाँ पे मैं 1 केजी चिकन ले रही हूँ, आप चाहे तो ज़्यादा चिकन भी ले सकते हैं। इसमें मैरिनेट के लिए सॉल्ट ऐड किया है। नेक्स्ट रेड चिली पाउडर, ये कश्मीरी रेड चिली पाउडर है, कलर के लिए यूज़ कर रही हूँ। अगर आपके पास नहीं तो आप नॉर्मल रेड चिली पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। Next curd, 1 cup of curd add कर रही हूँ मैं। रेड चिली पाउडर, नमक एंड कर्ड ऐड करके इसे स्पून से मिक्स कीजिएगा, हाथ से मत मिक्स किए कीजिएगा। अगर आप इंस्टेंट इसके रेफ्रिजरेटर में रख के 1 वीक तक स्टोर कर रहे हैं तो आप इसे हाथ से बिल्कुल भी मत मिक्स कीजिएगा, ताकि ये ख़राब हो सकता है। तो बेटर यही होगा कि आप इसे स्पून से मिक्स करके रख दीजिएगा। नेक्स्ट हमें चाहिए एक बाउल। बाउल में मैंने ऑयल ऐड कर दिया है। ऑयल यहाँ पे मैं 2 कप्स ऑफ ऑयल ऐड किया है। नेक्स्ट चॉप किया हुआ ऑनियन ऐड कर दिया है। यहाँ पे मैं 3 मीडियम साइज़ का चॉप किया हुआ ऑनियन ऐड कर रही हूँ। ऑनियन का कलर जैसे ही रेड हो जाए हम इसमें मिंट लीव्स ऐड कर दिया है। 2 cups of mint leaves. Mint leaves डालने के बाद जिंजर गार्लिक पेस्ट, इन सभी को अच्छे से फ्राई कर लेंगे। 1 cup of ginger garlic paste है ये। नेक्स्ट इसमें मैं टमाटर ऐड कर दिया है, 2 मीडियम साइज़ का टमाटर। इस ये भी अच्छे से सॉफ्ट होने के बाद मैरिनेट किया हुआ चिकन ऐड कर रही हूँ मैं। सो मैरिनेट किया हुआ चिकन ऐड करने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करके इस पे spices ऐड कर देंगे। यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ हल्दी powder, half tablespoon of हल्दी पाउडर, अगेन नमक। नमक हमने मैरिनेट करते वक्त भी ऐड किया था तो देख के डालिएगा। अगर आप इसे स्टोर करना चाह रहे हैं तो नमक का क्वांटिटी थोड़ा ज़्यादा ही डालिएगा। नेक्स्ट रेड चिली पाउडर, ये नॉर्मल रेड चिली पाउडर है। सो यहाँ पे मैं 1 tablespoon of red chilli powder add किया है। इसे अच्छे से मिक्स करके इसे पकने देते हैं थोड़ी देर हाई फ्लेम पे रख के। नेक्स्ट हम इसमें ऐड कर देंगे ग्रीन चिलीज़। यहाँ पे मैं 6 टू 7 तक ग्रीन चिलीज़ को ऐड किया है। ग्रीन चिलीज़ डालने के बाद इसे एक बार मिक्स कर लेंगे अच्छे से। इसे गैस का फ्लेम हाई रख के ही पकाइएगा आप। नेक्स्ट हम इसका प्लेट कवर कर लेंगे। प्लेट कवर करके मीडियम फ्लेम पे रख के पका लेंगे।
हमारा चिकन सॉफ्ट होने तक। देखिए यहाँ पे ये अच्छे से सॉफ्ट हो रहा है, आप देख सकते हैं वीडियो पे। देखिए ये अच्छे से पक रहा है चिकन हमारा। तो इसी दौरान हम इसमें ऐड कर देंगे गरम मसाला। गरम मसाला या फिर बिरयानी मसाला जो भी आपके पास अवेलेबल है आप वो इसमें ऐड कर सकते हैं। इसे ऐड करने के बाद यहाँ पे मैंने टू टेबलस्पून ऑफ गरम मसाला ऐड किया है। इसे ऐड करने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करके फिर से थोड़ी देर तक इसे पकने देते हैं बिल्कुल लो फ्लेम पे रख के, ताकि चिकन अंदर से अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। सो यहाँ पे मैं लो फ्लेम पे रख के पका रही हूँ चिकन को। अगर आपको नमक या मसाला कुछ कम लगा तो आप इसी स्टेज पे देख सकते हैं। सो ये अच्छे से पक चुका है, मैंने गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है। देखिए हमारी gravy तो बिल्कुल तैयार है। आप इस gravy को एयर टाइट कंटेनर में रख के स्टोर कर सकते हैं। वन 7 डेज़ तक आप इसे आराम से स्टोर करके रख सकते हैं। तब भी आपको biryani खाने का मन किया आप इसमें चावल ऐड करके बना सकते हैं। तो इस चावलों की प्रिपरेशन करते कैसे मैं आपको बताऊंगी। फर्स्ट हमने यहाँ पे एक बाउल ले लिया है, इसमें मैं चावल ऐड कर रही हूँ। यहाँ पे मैं basmati rice ले रही हूँ, आप चाहे तो रेगुलर राइस भी ले सकते हैं। देखिए यहाँ पे चावल मैंने पकने के लिए रख दिया है। इसमें से, इसमें थोड़ा सा सॉल्ट ऐड करके इसे पका रही हूँ चावल को। जैसे ही चावल पक जाए हम इसे biryani gravy में ऐड कर लिया है। देखिए कितना परफेक्टली बन चुके हैं चावल है। इसे परफेक्टली बनाते कैसे इसकी वीडियो भी मेरे पास, मेरे चैनल पे है, आप चाहे तो इसे देख सकते हैं। सो, चावल अच्छे से डालने के बाद यहाँ पे मैं डाल रही हूँ biryani, sorry red food colour, red या ऑरेंज या फिर येलो, आपकी मर्ज़ी, आप जो चाहे वो डाल सकते हैं। इसे डालने के बाद हम इसे दम पे रख के टेन मिनट्स तक पकने देते हैं, लो फ्लेम पे रख के। जैसे इसमें स्मोक आना शुरू हो जाए, इसका मतलब ये है कि परफेक्टली हमारी biryani डन है। तो ऐसे ही करके आप इसे रेफ्रिजरेटर में रखें 7 डेज़ तक। आपका मन तब भी चाहे आप डेली इस biryani को बना सकते हैं या फिर आप इस gravy को रोटी के साथ भी खा सकते हैं। देखिए हमारी biryani परफेक्टली डन है। ट्रस्ट मी, आप, आपका टाइम भी सेव हो जाएगा एंड काफ़ी इजी रेसिपी भी है ये। आप लोग इस रेसिपी को एक बार बना के स्टोर कीजिएगा फ्रिज में। काफ़ी इजी है, टेस्टी है एंड टाइम सेवर रेसिपी भी है। परफेक्टली हमारी biryani तो डन है।